कि वाटनि आलाप्यों को एक्सरसाइज 3.4 कम में इसरी वेगे आपको ट्रांश आप मैटिक्स के बारे बताने जा रहे हैं ट्रांसपो मैटे सब्सक्राहे है परीवर्द न纪र आ युद्रि यह बात्र क्की इरिना होग और ट्रॉन को बिलिन आ mejor इनटर्शेंजिंग है कर फोई मैंट इसपर दीज के रूत में है जिसमें आई रो है टे कालम है तो इसको हम इतने के लिए एजीक्वल एज़े आई रहें यहांने रहीं रों को कालम में कालम को रों में सेज करने यह तो मेर्टिक्स आपको प्राउट होगी वही मैर्टिक्स ट्रांस्पोज आफ मैर्टिक्स तहरे की कुछ हमें टीफिनिशन में इखा मैक्स आप टेंड ऑई इंधर चेंग मेर्टिक्स ऑपी बए दिन llev आगर एच से उसको डिनोट किया जाएगा अगर एड़ेस आपको फाइंट करना है तो इसका मतलब है कि आप तुरांट रो को कालम में कालम को रो में चेज़ कर दिए तो आपको ट्रांस्पोज आफ मैटिक्स प्राफ हो जाएगा के लिया को आप आपने देखा कि ट्रांस्पोज बताने के लिए आपको रो को कालम में लिखेना होगा कालम को रो में लिख देना होगा यही आपका ट्रांस्पोज आप मैटिक्स कहला एगा इसके is said to be symmetric if A-S is equal यानि ऐसा matrix square matrix कि उसका transpose करने पर उसके वाइलों पर कोई फर्क न पड़े यानि A-S जो हो वही A के बराबर हो तो ऐसी matrix symmetric matrix कही जाएगी यानि कोई matrix जो आपको दी गही है उसका इसकी symmetric निकालने के लिए उसको आप transpose करेंगे और अगर transpose की value उसी matrix के बराबर मिलती है तो matrix symmetric matrix कहलाएगा clear? इसके बाद square symmetric matrix देखना है तो square symmetric matrix किसको बोलेंगे जिस matrix को transpose करने पर उस matrix का negative मिल जाए यानि A-S किसके बराबर मिल जाए माइनस A के बराबर मिल जाए तो उस matrix को हम square symmetric के नाम से जानेंगे यानि A-S is equal क्या हो जाए माइनस A के बराबर हो जाए तो O matrix क्या कही जाएगी? square symmetric matrix आप समझें इसको? तेरसे हम remind करा दे रहे हैं यहाँ पर हाँ आई ये इसको फिर से देखें remind आप उत्रा रहे हैं transpose of matrix को find करने के लिए आपको row और column को interchange कर देना होगा तो आपको transpose of matrix मिल जाएगा जिसे हम A-स से denote करेंगे और symmetric matrix O matrix कहलाएगी जिसको transpose करने पर उसके value पर कोई फर्क न पड़े यानि A-स equal हो A के बराबर तो उसे हम symmetric matrix बोलेंगे इसके symmetric किसको बोलेंगे अगर A-स का value minus A के बराबर मिल रहा है तो symmetric isके symmetric matrix कहलाएगी ते लिए इस definition को आप जो है बलंग कर देंगे ठीक से समझ लेंगे और समझने के बाद आपकी exercise 3.4 शुरू की जा रहे है 3.4 के पहले question में आपको transpose आप matrix बताना है यारी A-स की value बतानी है हमने पहले matrix को A कहा A is equal आपको क्या दिया है पाई 1 by 2 1 यहाँ पर आप देखें तो कितने rows है यहाँ पर 3 rows आपको दिखाए पर रहे है पहला row दूसरा row पहले row को हम पहले कालम में लिख दिये दूसरे row को दूसरे कालम में तीसरे row को तीसरे कालम में हमने लिख दिया और यही required transpose of matrix हो गया इसके बाद second part में देखें तो matrix A is equal 1 minus 1, 2, 3 यहाँ पर कितने row पार रहे हैं आप दो row पार रहे हैं तो दो row को दो कालम में लिख देना है पहला row हमारा 1 minus 1 इसको पहले कालम में हम लिख देंगे 1 minus 1 पहला कालम हमने वणा दिया पहले row से हमने पहला कालम लिख दिया दूसरे row से दूसरा कालम 2, 3 आपने देखा कि row को हमने कालम में लिख दिया पहले row को पहले कालम में दूसरे row को दूसरे कालम में यही आपको यह ही आपका ट्रांस्पोर्जा आप माइटिक्स कहलाएगा A-2 से बेनोट है इसके बाद तीस्की माइटिक्स साथ ईसमें तीन G break की है उतぜ तीम*** रो ने कालम हम को पहले कालम में लिखें Maximundo 5156 देंगे दूसरे अभू हमारा दूसरे रो को दूसरे कालम में रूट 356 हमने लिए इसी पकार तीसरे रो को 23-1 को तीसरे कालम में लिए 23-1 लिए और यही रिक्वाइड टांस्कोज आप मैट्रिक्स हो गया यह माइनस यहां पर माइनस वन है यहां पर रो को कालम में लिख दिया गया कालम को रो में लिख दिया गया पहले रो को पहला कालम दूसरा रो दूसरा कालम दूसरे रो को तीसरा कालम में लिख दिया गया और यह है रिक्वाइड टांस्वोज आप मैट्रिक्स आपको क्राफ को गया य कर दो